इस वीडियो में हम आपके साथ तीन ऐसे सूट के बारे में बात करेंगे जिनके बारे में आपको जरूर पता होना चाहिए, क्योंकि ये तीन सूट आजकल फैशन में बहुत ज्यादा धूम मचा रहे हैं। इसलिए बिना वीडियो को स्किप किए सभी डिजाइन को अच्छे से देख लीजिएगा। इन तीन सूट के 40 अलग-अलग डिजाइन हमने इस वीडियो में आपको दिखाने की कोशिश की है और इस वीडियो में कुछ टिप्स भी आपको बताई गई है, वो टिप्स भी आपके बहुत काम आ सकती हैं, क्योंकि एक छोटी सी बात की वजह से आप अपने पूरे लुक को चेंज कर सकती हैं। पहले नंबर पर जो ड्रेस हम आपको दिखा रहे हैं वो है ग्रीन और गोल्डन कलर कॉम्बिनेशन वाली ड्रेस। जी हाँ, आप ग्रीन कलर का फैब्रिक लेकर उस पर गोल्डन वर्क करवा सकती हैं या फिर आप ऐसे बने बनाए सूट, बने बनाई ड्रेस खरीद सकती हैं जो ग्रीन कलर के फैब्रिक पर गोल्डन वर्क किया हुआ हो। ये ड्रेस शादी और पार्टियों के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है। नंबर दो पर जो ड्रेस हम आपको सजेस्ट कर रहे हैं वो है ब्लैक और गोल्डन कलर कॉम्बिनेशन वाले सूट या ब्लैक और सिल्वर कॉम्बिनेशन वाले सूट, या फिर आप ये भी कह सकती हो कि ब्लैक फैब्रिक और उसके साथ में मिरर वर्क आप अगर करवा लेती हो तो ये आपके लिए बहुत अच्छा और बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है। लेकिन यहां पर भी मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि आप जो भी ड्रेस बनवाओ वो आपकी अपनी चॉइस के हिसाब से ही होनी चाहिए। यानी अगर आप प्लाजो पहनना पसंद करती हैं तो आपको प्लाजो ही बनवाना चाहिए, और अगर आप लहंगा, फ्रॉक या गाउन कुछ अलग तरीके की ड्रेस पहनना पसंद करती हैं तो आप इस तरह के फैब्रिक लेकर और मिरर वर्क वाला यूनिक काम करवा सकती हैं। ऐसी ड्रेस पहनने से आप काफी यूनिक और स्टाइलिश लग सकती हो। तीसरे नंबर पर जो ड्रेस हम आपको सजेस्ट कर रहे हैं वो है चूड़ीदार बॉटम। जी हाँ, आप अपनी ड्रेस के साथ में जो बॉटम कैरी करोगी उसमें आप चूड़ीदार सेलेक्ट कर सकती हैं और इसके लिए आप फ्रॉक भी सेलेक्ट कर सकती हैं, Kurti भी ले सकती हैं या सूट भी बनवा सकती हैं। लेकिन जो बॉटम आपका होगा, यानी आप जो पैरों में टांगों में पहनेंगी उसमें चूड़ियां बनी हुई होनी चाहिए, चुन बने हुए होने चाहिए। अगर आप ये वाली ड्रेस भी बनवाती हो तो इसमें भी आप काफी अच्छी और खूबसूरत दिख सकती हो। ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना। हम आपको जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।